नमस्कार दोस्तों, मैं श्रवण विश्नोई आप सभी का Mission Gyan में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। देखिएगा मित्रों, आज हम बात करेंगे आपकी भाषा ज्ञान के बारे में। टॉपिक रहेगा हमारा, प्रकरण रहेगा भाषा ज्ञान, उसके बारे में विस्तृत से परिचर्चा करेंगे। भाषा है क्या, भाषा किसे कहते हैं, भाषा के प्रकार कितने होते हैं, भाषा की परिभाषा, तमाम परिचर्चा हम इस प्रकरण के अंतर्गत करेंगे। तो मित्रों ध्यान रखना, पेन और कॉपी लेके साथ में रहना और नोट डाउन करते रहना साथ साथ में। जो हम चीज़ें पढ़ेंगे, जो हम बातें इसके अंतर्गत करेंगे, उसके अंतर्गत किसी भी एग्जाम के अंतर्गत आए जहां पर hindi vyakaran नाम लिखा हुआ है तो ध्यान रखना, किसी भी एग्जाम के अंतर्गत जाना तो वहां पर हमारे इसमें पढ़ाए हुए प्रकरण में से कुछ बाहर नहीं जाने वाला है। तो आपको विस्तृत रूप में हम अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले मैं आज आपके सामने बात करने जा रहा हूँ मित्रों, उस प्रकरण का नाम, हमारे इस टॉपिक का नाम क्या रहेगा, भाषा ज्ञान रहेगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि भाषा कहते किसे हैं। भाषा कहते किसे हैं? तो भाषा तो हमारे जो शब्द है वो संस्कृत की भास धातु से बना है। कौन सी धातु से बना है मित्रों? भास धातु से बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? भाषण होता है। किसे किसे कहते हैं हम? जो शब्द होता है, भाषा शब्द है, वो संस्कृत की कौन सी धातु से मिलकर बना है? भास धातु से मिलकर बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है भाषण, या हम कह सकते हैं वाचन करना, या कह सकते हैं अभिव्यक्त करना। अपने विचारों का जो आदान प्रदान करने का जो एक संप्रेषण बनता है, जो अपने संप्रेषण जिसको हम कहते हैं कम्युनिकेशन बनता है, उसे हम किस नाम से जानते हैं? भाषा के नाम से संबोधित करते हैं। ठीक है, तो आगे हम भाषा के प्रकार भी पढ़ेंगे। उससे पहले हम हिंदी भाषा के बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं कि हिंदी भाषा के बारे में क्या बातें होती है। तो देखो, हिंदी शब्द है, उसके बाद में भाषा शब्द है, फिर हम व्याकरण शब्द के बारे में बात करेंगे, व्याकरण के प्रकारों के बारे में बात करेंगे। उससे पहले मैं हिंदी शब्द के बारे में बात करता हूँ। हिंदी जो शब्द है हमारा, वो फारसी भाषा का शब्द है भाई। कौन सी भाषा का शब्द है? फारसी भाषा का शब्द है, और जिसका उल्लेख जफरनामा में मिलता है। जफरनामा में मिलता है। एक ग्रंथ का नाम है, उस ग्रंथ का नाम क्या है? जफरनामा। और इस जफरनामा में कौन से शब्द का उल्लेख मिलता है मित्रों? हिंदी शब्द का उल्लेख मिलता है। कौन से ग्रंथ का मिलता है? हिंदी शब्द का उल्लेख मिलता है। ग्रंथ का नाम क्या है हमारे? जफरनामा है। और जफरनामा कौन सी भाषा में लिखा हुआ है? फारसी भाषा में लिखा हुआ है। इसी कारण आपको हम कहते हैं कि हिंदी कौन सी भाषा का शब्द है? फारसी भाषा का शब्द है। फिर बात आती है हिंदी दिवस। तो हिंदी दिवस है वो मनाया जाता है चौदह सितंबर को। कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि चौदह सितंबर, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को किसका दर्जा दिया गया है? राजभाषा का दर्जा दिया गया है। किसका दर्जा दिया गया है? राजभाषा का दर्जा दिया गया है। इसी कारण प्रतिवर्ष 14 सितंबर को क्या मनाया जाता है? हिंदी दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 14 सितंबर को मनाया जाता है। और अनुच्छेद कौन से के तहत? अनुच्छेद अनुच्छेद 343, अनुच्छेद 343 क के तहत हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं हम विश्व हिंदी दिवस। तो विश्व हिंदी दिवस की बात करते हैं तो ये 10 जनवरी को मनाया जाता है या आयोजित होता है, 10 जनवरी। और भारत के स्तर की बात करता हूं तो वहां पर ध्यान रखना 14 सितंबर को मनाया जाता है। देखो प्रश्न सीधा सा आ जाता है कि हिंदी कौन सी भाषा का शब्द है, तो हम क्या करते हैं उसके अंतर्गत सोचते हैं कि हिंदी भाषा के बारे में पूछ रहे हैं तो हिंदी हिंदी भाषा का ही होगा, अंग्रेजी भाषा का अंग्रेजी शब्द अंग्रेजी भाषा का होगा, उसी प्रकार पंजाबी शब्द पंजाबी भाषा का होगा। इस प्रकार से हम लॉजिक लगाते हैं, लॉजिक लगाने से काम नहीं चलता है। ध्यान रखना जो हिंदी शब्द है वो कौन सी भाषा शब्द है? फारसी भाषा का शब्द है। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर को मनाया जाता है। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व स्तर की बात कर रहा हूं तो वहां पर 10 जनवरी को मनाया जाता है। और प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन की मैं बात करूं मित्रों तो प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन हमारा 1975 के अंतर्गत आयोजित हुआ था। और ये कहां पर हुआ था? नागपुर में हुआ था। कहां पर हुआ था? नागपुर। और नागपुर कहां पर है मित्रों? महाराष्ट्र में। कहां पर है? महाराष्ट्र के अंतर्गत आयोजित हुआ था। फिर आता है ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन। कौन सा? ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन कहां पर हुआ था? तो ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन ध्यान रखना हमारा हुआ था 2018 में हुआ था। पहली बात तो ध्यान रखना कब हुआ था? 2018 के अंतर्गत हुआ था। और कहां हुआ था? तो स्थान का नाम है पोर्ट लुई। कौन सा नाम है? पोर्ट लुई। और ये कहां पर है? मॉरिशस में है। कहां पर है? मॉरिशस के अंतर्गत है। कहां पर है? मॉरिशस में। फिर आता है बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन। कौन सा है? बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन। ध्यान रखना, जैसे प्रश्न पूछा जाता है आपके जीके के अंदर, करंट जीके के अंदर भी ये प्रश्न पूछ लिया जाता है कि बारहवां हिंदी सम्मेलन कब आयोजित होगा, या आपसे पूछ ले कि इससे पहले वाला यानी ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन आयोजन कहां पर हुआ था और कौन से स्थान पर हुआ था, कब हुआ था। ठीक है, तो ये सामान्य बातें आपके सामने। तो बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन ये 2023 के अंतर्गत आयोजित हुआ होगा मित्रों। कब होगा? 2023 के अंतर्गत, और फरवरी 2023 के अंतर्गत होगा। फरवरी 2023 के अंतर्गत आयोजित होगा और स्थान का नाम रहेगा फिजी। कहां रहेगा? फिजी के अंतर्गत आयोजित होगा। ये प्रस्तावित है मित्रों, ध्यान रखना। 2023 फरवरी के अंतर्गत आयोजित होगा जो बारहवां है, लेकिन उससे पहले वाला है 2018 के अंतर्गत आयोजित हो गया था ये। उसके बाद में बात करते हैं हम अगले परिचर्चा करते हैं मित्रों, उसके अंतर्गत हमारा शब्द आता है भाषा। कौन सा शब्द आता है? भाषा शब्द आता है। तो भाषा शब्द की उत्पत्ति, भाषा शब्द की उत्पत्ति भाष धातु के साथ में संस्कृत का टाप प्रत्यय जुड़ा हुआ है। कौन सा प्रत्यय जुड़ा हुआ है? टाप। उसके अंतर्गत टै की इत संज्ञा हो जाती है, लोप हो जाता है, और पै की भी इत संज्ञा हो जाती है। तो बीच में देखो कौन सा स्वर दिखाई दे रहा है, आ। तो हमारे हिंदी के अंतर्गत ध्यान रखना आपको कि भास के साथ में कौन सा प्रत्यय जुड़ता है, आ प्रत्यय जुड़ता है। कौन सा प्रत्यय जुड़ेगा? आ प्रत्यय जुड़ेगा। तो कौन से शब्द का निर्माण होगा? भाषा शब्द का निर्माण होगा, जिसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? भाषा शब्द के अंतर्गत शाब्दिक अर्थ पूछ रहा है। भाषा का शाब्दिक अर्थ होता है बोलना। क्या होता है? बोलना, या हम कह सकते हैं वाचन करना, या हम कह सकते हैं अभिव्यक्त करना। क्या करना? अभिव्यक्त करना, या हम कह सकते हैं भाषण। क्या होता है? भाषण होता है। ये किसका शाब्दिक अर्थ होता है? हमारे भाषा का शाब्दिक अर्थ होता है, भाषा का शाब्दिक अर्थ होता है। फिर आता है प्लेटो के अनुसार, या उससे पहले हम कह सकते हैं अपने विचारों का जो आदान प्रदान करने का जो एक माध्यम बनता है, एक संप्रेषण होता है, एक कम्युनिकेशन होता है, उसी को हम किस नाम से जानते हैं? भाषा के नाम से जानते हैं। जो अपने विचारों का आदान प्रदान होता है वही क्या कहलाती है? भाषा कहलाती है। प्लेटो ने क्या कहा था? विचार आत्मा की अध्वन्यात्मक बातचीत है। विचार आत्मा की अध्वन्यात्मक बातचीत है, जिसे मानव अपने ओष्ठ पर लाकर, जिसे मानव अपने ओष्ठ पर लाकर ध्वन्यात्मक रूप देता है, वही क्या कहलाती है? भाषा कहलाती है। अपने विचार होते हैं वो ध्यान रखना, मन ही मन के अंतर्गत आप क्या सोचते हो, मैं क्या सोचता हूं, कोई नहीं पता सकता। परंतु जब यही ओष्ठ पर आ जाती, ओठों पर आ जाती है, तो वह ध्वनि का रूप प्रदान करती है, और ध्वनि का रूप प्रदान करती है तो विचारों का आदान प्रदान होना शुरू हो जाता है, और उसे हम किस नाम से जानते हैं? भाषा के नाम से जानते हैं। तो प्लेटो ने कहा, क्या कहा था कि विचार, विचार आत्मा की अध्वन्यात्मक, अध्वन्यात्मक, ध्वन्यात्मक बातचीत है, बातचीत है, जिसे, जिसे मानव, जिसे मानव अपने ओष्ठ पर लाकर, जिसे मानव ओष्ठ पर लाकर ध्वन्यात्मक रूप, रूप प्रदान करता है, प्रदान करता है, करता है उसे भाषा कहते हैं, उसे भाषा कहते हैं। ठीक है, साधारण सी बात है, विचार आत्मा की अध्वन्यात्मक अध्वन्यात्मक बातचीत है जिसे मानव अपने ओष्ठ पर लाकर ध्वन्यात्मक रूप देता है। क्या कहलाती है मित्रों? भाषा कहलाती है। ठीक है, तो साथ ही साथ में नोट डाउन करते रहना भाई, लिखते रहना, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, विस्तृत विस्तृत रूप में इसको लिखते रहना। नेक्स्ट बात आती है हमारे सीताराम चतुर्वेदी ने भाषा के बारे में क्या कहा था। सीताराम चतुर्वेदी ने भाषा के बारे में क्या कहा था? इन्होंने क्या कहा कि गूंगों की, किसकी? गूंगों की, गूंगों की विराट, गूंगों की विराट वस्तु, वस्तु ही भाषा है। गूंगों की विराट वस्तु ही क्या मित्रों? भाषा है। क्यों का? क्योंकि जिस मानव के पास में भाषा का ज्ञान होता है वही मानव इस संसार का सर्वश्रेष्ठ प्राणी कहलाता है। जिसके पास में जितनी शक्ति होती है, अर्थात किसकी शक्ति कह रहा हूं मैं? भाषा की। किसकी? भाषा की। समृद्ध भाषा होती है, अर्थात सभी प्राणियों में मानव को ही सर्वश्रेष्ठ बताया गया। क्यों? क्योंकि उसे भाषा का ज्ञान है। किसे? भाषा का। मानव अपने विचारों को आदान प्रदान कर सकता है, लेकिन पशु पक्षी आदान प्रदान नहीं कर सकते विचारों का। फिर बात करते हैं हम मित्रों आगे भाषा के प्रकारों की। किसकी बात करेंगे? भाषा के प्रकारों की बात करेंगे। तो भाषा के प्रकार मुख्यतः कितने होते हैं? दो प्रकार होते हैं। कितने प्रकार होते हैं? दो प्रकार होते हैं। पहली भाषा कौन सी? मौखिक भाषा, और दूसरी भाषा कौन सी है? लिखित भाषा। अब आपके मस्तिष्क के अंतर, आपके दिमाग के अंतर्गत एक विचार और आ रहा है कि भाषा तो तीन प्रकार की भी होती है। कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की होती है। हाँ मित्रों, तीन प्रकार की होती है, परंतु व्याकरण के अंतर्गत आपसे यदि प्रश्न पूछा जाता है भाषा कितने प्रकार की, तो आप दो प्रकार की कहोगे, क्योंकि तीसरा जो प्रकार आता है वो प्रकार आता है हमारा सांकेतिक। कौन सा आता है? सांकेतिक प्रकार आता है, यानी सांकेतिक भाषा। कौन सी भाषा है? सांकेतिक भाषा है। परंतु आपसे प्रश्न पूछा जाए भाषा के प्रकार या भेद कितने होते हैं, तो आप दो प्रकार बताओगे। मौखिक भाषा, मौखिक भाषा होती है मित्रों, वो किसका रूप होती है? ध्वनि का रूप होती है। किसका रूप होती है? ध्वनि का। और लिखित भाषा होती है वो किसका रूप होती है? वर्ण का रूप होती है। किसका रूप होती है? वर्ण का रूप होती है। मौखिक भाषा कहा जाता है अपने विचारों को आदान प्रदान करने का जो एक माध्यम होता है, और माध्यम कौन सा? ध्वनि का रूप होता है। किसका? अपने विचारों को ध्वनियात्मक रूप देना ही कौन सी भाषा कहलाती है? मौखिक भाषा कहलाती है। और अपने विचारों को लिखकर अभिव्यक्त किया जाता है, लिखकर अभिव्यक्त किया जाता है, प्रकट किया जाता है, वह भाषा कौन सी कहलाती है? लिखित भाषा कहलाती है। कौन सी भाषा है? लिखित भाषा है। और अपने अभिव्यक्ति को या अपने विचारों को संकेतों के माध्यम से प्रदर्शित किया जाता है। क्या नियमों को संकेतों के माध्यम से बता सकते हो क्या? इशारों के माध्यम से बता सकते हो क्या? नहीं। इसी कारण हमारे को प्रश्न पूछा जाए भाषा के प्रकार कितने हैं तो हमारे को दो बताने हैं। यदि विकल्प में दो है ही नहीं तो हम कितनी भाषा बताएंगे? तीन भाषा। दो और तीन दोनों दे रखी है तो ध्यान रखना वहां पर विस्तृत रूप में आपको विशेष रूप में ध्यान रखना है कि कितने प्रकार बताने हमारे को, दो प्रकार बताने हैं। ठीक है, तो ये बात थी हमारी भाषा के प्रकार की बात थी। तो पहले भाषा के परिभाषा हो गई, उसके बाद में भाषा के क्या है प्रकार हो गए। अब हम बात करेंगे भाषा की इकाइयों के बारे में। मित्रों किसके बारे में बात करें हम? भाषा की इकाइयों के बारे में बात करेंगे। तो पहली बात ध्यान रखना, इकाइयां शब्द किस प्रकार से होता है? इस प्रकार से होता है ये, क्योंकि मूल शब्द होता है वो क्या होता है हमारा इकाई होता है। क्या होता है? इकाई। अब किसी भी शब्द को हम क्या बनाएंगे? बहुवचन बनाते हैं। क्या बनाते हैं? बहुवचन बनाते हैं। तो उससे पहले ई की मात्रा या ऊ की मात्रा होती है, वो कैसी हो जाती है? लघु हो जाती है, यानी छोटी हो जाती है। कैसी होती है? छोटी होती है। तो मैं इकाई के साथ में या प्रत्यय जोड़ूंगा। क्या जोड़ूंगा? या प्रत्यय जोड़ूंगा। तो ई की मात्रा दीर्घ थी वो कैसी हो जाती है? छोटी हो जाती है। तो ध्यान रखना बड़ी नहीं होगी। जैसे शब्द आते हैं, मान लो दवाइयां, ये मेडिकल स्टोरों के ऊपर लिखा हुआ होता है इस प्रकार से दवाइयां। ये शब्द क्या है मित्रों? गलत है। क्यों है? क्योंकि मूल शब्द हमारा है दवाई और इसके साथ में हमने यहां जोड़ा है, बहुवचन बनाया, तो शब्द क्या बनेगा हमारा? दवाइयां। क्या शब्द बनता है? दवाइयां शब्द इस प्रकार से बनेगा। दूसरा आपने देखो दुकानों के ऊपर यह भी नाम देखा होगा, कौन सा? मिठाई यानी मिष्ठान। क्या देखा? मिष्टान और मिष्ठान, मिष्टान और मिष्ठान, इन दोनों में से कौन सा शब्द शुद्ध है भाई? इन दोनों में से कौन सा शब्द शुद्ध है बताइएगा। जो ये शब्द दे रखे हैं आपको, इनमें से आप बताइएगा कौन सा शब्द शुद्ध है, कौन सा शब्द शुद्ध है बताइएगा जल्दी से भाई। कोई शब्द शुद्ध दिखाई दे रहा है क्या? दोनों शब्दों में से ध्यान रखना, ये दोनों ही शब्द हमारे कैसे शब्द है मित्रों? अशुद्ध शब्द है। ये दोनों ही शब्द कैसे हैं? गलत है। शुद्ध शब्द आता है वो इस प्रकार से होगा, मिष्टान। क्या होता है? मिष्टान होता है। क्यों? क्योंकि बनता है दीर्घ संधि के आधार पर मिष्ट धन अन्न, यानी मिष्ट प्लस अन्न। मिष्ट का मतलब मीठा, अन्न का मतलब होता है धान। मीठा है जो धान या अन्न, वही क्या कहलाता है? मिष्टान कहलाता है। तो इस कारण ध्यान रखना, ये भी शब्द क्या है हमारे? अशुद्ध शब्द है। तो आपको विशेषतः ध्यान रखना, पूछा जाए भाषा की इकाइयां कितनी होती है, तो भाषा की इकाइयां मुख्यतः कितनी होती है मित्रों? चार होती है। कितनी होती है? चार इकाइयां होती है। सबसे पहला नाम आता है कौन सी? ध्वनि आता है। कौन सी आता है? ध्वनि आता है। तो ध्वनि किसे कहते हैं?
वर्णों का उच्चरित रूप यानी वर्णों का जो उच्चारण रूप होता है वही क्या कहलाती है? ध्वनि कहलाती है। तो वर्णों का लिख लेना साथ में, वर्णों का उच्चारण रूप, उच्चारण रूप क्या कहलाती है, यानी मौखिक रूप होता है वही क्या कहलाती है? हमारी ध्वनि कहलाती है। जैसे क ख प फ म ल, मैंने लिखा नहीं है, सिर्फ क्या किया है? उच्चारण किया, तो अर्थात क्या कहलाती है? ध्वनि। और ध्वनि का लिखित रूप, किसका? ध्वनि का का लिखित रूप, ध्वनि का लिखित रूप क्या कहलाती है मित्रों? क्या कहलाता है? वर्ण कहलाता है। जैसे क ख प फ म, क ख ग प म, इस प्रकार से आ जाता है, लिखकर प्रकट किया जाता है, अर्थात लिखित भाषा। और लिखित भाषा मैंने बताया था किसका रूप होती है? वर्ण का रूप होती है। फिर आती है हमारे शब्द। शब्द किसे कहते हैं भाई? वर्णों का सार्थक समूह, वर्णों का सार्थक समूह क्या कहलाता है? शब्द कहलाता है। यदि सीधा आ जाए वर्णों का समूह तो वर्णमाला होती है। क्या होती है? वर्णमाला होती है। और वर्णों का सार्थक समूह आ जाता है तो वर्णों के सार्थक समूह को हम क्या कहते हैं? शब्द कहते हैं। और वर्णों का समूह सिर्फ लिखा हुआ है, प्रश्न पूछा गया, ध्यान रखना, वर्णों के समूह को क्या कहते हैं? पहला ही ऑप्शन था शब्द, आपकी आंखों में आंसू आ जाता है कि मिल गया, मिलता है, लेकिन धैर्य के साथ में सुनना कि यदि आपसे पूछे वर्णों का सार्थक समूह तभी शब्द बताना है, नहीं तो वर्णों का समूह होता है वो वर्णमाला, अर्थात वर्णों को साथ में जोड़कर एक माला बनाएगी, उसका नाम क्या बन गया? वर्णमाला पड़ गया। फिर आता है कि अर्थ की दृष्टि से, अर्थ की दृष्टि से, अर्थ की दृष्टि से शब्द कितने प्रकार के होते हैं मित्रों? दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। वो कौन कौन से होते हैं हमारा? एक तो सार्थक शब्द होता है, दूसरा निरर्थक शब्द होता है। देखो वर्णों का सार्थक समूह का मतलब क्या होता है? अर्थ के साथ होना चाहिए, अर्थ सहित होना चाहिए। सार्थक का मतलब अर्थ सहित होना चाहिए, निरर्थक का मतलब क्या होता है? अर्थ रहित होता है। निरर्थक कैसा होता है? अर्थ रहित होता है। और सार्थक शब्द होते हैं मित्रों कैसे होते हैं हमारे? अर्थ सहित होते हैं। जैसे मैं बात करूं आपसे सार्थक के अंतर्गत रमेश, राकेश, दशानन, दशानन, चचेरा, चचेरा। अब देखो रमेश, रमेश का हम संधि विच्छेद करते हैं तो क्या बनता है? रमा धन ईश, अर्थात रमा का मतलब लक्ष्मी और लक्ष्मी का ईश स्वामी, तो क्या कहलाता है हमारे? विष्णु। विष्णु का पर्यायवाची क्या हो गया? रमेश। राकेश का संधि विच्छेद करो क्या बनता है? राका धन ईश, यानी राका प्लस ईश, राका का मतलब रात्रि और रात्रि का ईश या स्वामी कौन कहलाता है मित्रों? चंद्रमा। दशानन, दस है जिसके आनंद, अर्थात किसके लिए प्रयुक्त होता है? रावण के लिए प्रयुक्त होता है और चचेरा चाचा धन एरा प्रत्यय जुड़कर बना है। तो ऐसे शब्द जिसमें संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय इनमें से किसी एक का भी रूप होता है तो वह क्या कहलाता है? हमारा सार्थक शब्द कहलाता है। तो एक बात का ध्यान रखना कि प्रत्येक शब्द में संधि विच्छेद हो ये जरूरी नहीं है, प्रत्येक शब्द में समास हो ये जरूरी नहीं है, प्रत्येक शब्द में उपसर्ग हो ये जरूरी नहीं है, और प्रत्येक शब्द में प्रत्यय हो ये जरूरी नहीं। इन चारों में से कोई ना कोई एक रूप मिलता है तो कौन सा रूप बन जाता है? हमारा सार्थक रूप बन जाता है। तो शब्द संरचना की इकाइयां होती है वो संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय होता है। शब्द संरचना की इकाइयां संधि, समास, उपसर्ग और प्रत्यय होता है। नेक्स्ट बात आती है निरर्थक शब्द, जो अर्थ से रहित होते हैं। मान लो आपसे कह दूं मैं वाय, वानी, क्या वबजी, क्या शब्द है? वबजी। अब आपसे कह दूं वाई, वानी, वबजी, क्या इसका कोई अर्थ निकल रहा है? क्या कोई अर्थ नहीं है। जैसे आप इसको बोलोगे चाय वाय तो इनके अर्थ निकलेंगे। पानी, वानी, सब्जी, वब्जी, रोटी, वोटी, ठीक है। तो ये आपको क्या कहते हैं कि अकेले रहते हैं तब तक तो है ये निरर्थक, परंतु जब मैं इनको सार्थक शब्दों के साथ में जोड़ दूं तो इनका क्या निकलता है मित्रों? कोई ना कोई अर्थ निकलेगा। जैसे हम द्वंद्व समास के अंतर्गत इसके बारे में पढ़ते हैं, चाय वाय अर्थात चाय इत्यादि, पानी वानी पानी इत्यादि, सब्जी वब्जी अर्थात सब्जी इत्यादि का प्रयोग करवाया जाता है। जैसे आपको कभी कभार कहते हैं ना, मेहमान आता है, कहा जाता है कि चाय वाय लेके आओ, अर्थात चाय, बिस्किट, नमकन, नमकीन जो भी अटरम बटरम शटरम आते हैं ना साथ में, वो किसके अंतर्गत आते हैं? हमारे वाय के अंतर्गत आते हैं, अर्थात इत्यादि का बोध करवाता है। तो सबसे पहले आता है ध्वनि, वर्ण, शब्द। क्या आता है? शब्द। तो कितनी इकाइयां हो गई हमारी? इकाइयां हो गई तीन। कितनी हो गई? तीन। अब एक इकाई और रहेगी, वो इकाई हमारा वाक्य। कौन सा इकाई होती है हमारी? वाक्य होती है। तो वाक्य किसे कहा जाता है? वाक्य कहा जाता है शब्दों, शब्दों के सार्थक, सार्थक समूह, शब्दों के सार्थक समूह को किस नाम से जाना जाता है? वाक्य के नाम से जाना जाता है। मित्रों किस प्रकार से सार्थक समूह है? आपको कर्ता मिलेगा, कर्म मिलेगा और आपको क्या मिलेगी? क्रिया मिलेगी। क्या मिलेगी? क्रिया मिलेगी। यही व्यवस्थित क्रम होना चाहिए। सबसे पहले वाक्य में कर्ता, उसके बाद में कर्म और उसके बाद में क्या होनी चाहिए? क्रिया होनी चाहिए। तब जाके ये क्या बनता है? पूर्ण मनोभाव देता है। और पूर्ण मनोभाव की दृष्टि से या अर्थ की दृष्टि से भाषा की सबसे बड़ी इकाई होती है वो वाक्य होता है। जैसे मैंने लिखा, देखो, राम ने रावण को, रावण को मारा, तो मारना बोले तो क्या कहलाएगी? क्रिया। किसे मारा? रावण को। क्या कहलाएगा? कर्म। कौन मार रहा है? राम, अर्थात क्या हो गया? कर्ता। तो पहले कर्ता, फिर कर्म और फिर क्या हो गई? क्रिया। क्या होती है? क्रिया। और इनके अंतर्गत पूर्ण अर्थ देने की, स्पष्ट देने की भावना प्रकट हो जाती है, उसे हम किस नाम से जानते हैं? वाक्य के नाम से जानते हैं। तो अगली बात आती है कि अर्थ के स्तर पर, किसके स्तर पर? अर्थ के स्तर पर भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? तो मित्रों ध्यान रखना क्या होता है? शब्द होता है। शब्द से छोटी इकाई का अर्थ नहीं होता है, उसे हम कह सकते हैं। जैसे उपसर्ग और प्रत्यय आप पढ़ते हो तो कहते हैं ना, वे शब्दांश जो मूल शब्द के पूर्व में लगकर अर्थ में भिन्नता या विशेषता लेके आते हैं। तो ध्यान रखना उपसर्ग शब्दांश है, शब्द नहीं है। क्यों? क्योंकि इनका स्वतंत्र अर्थ नहीं निकलता उपसर्गों का। इसी कारण हम क्या कहते हैं कि अर्थ के स्तर पर भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है वो क्या होता है? शब्द। आप पढ़ते हो ना परिभाषा में, वर्णों के सार्थक समूह को, अर्थात अर्थ सहित होता है वो। और भाषा की सबसे बड़ी इकाई अर्थ की दृष्टि से, किसकी दृष्टि से? अर्थ की दृष्टि से। तो ध्यान रखना क्या बताना है हमारे को? वाक्य बताना है। क्या बताना है? वाक्य। भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण होता है, या हम कहते हैं स्वनिम कहते हैं। और अलिखित रूप में भाषा की सबसे छोटी इकाई होती वो होती है ध्वनि। मौखिक रूप में भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि होती है और व्याकरण शास्त्र के अनुसार भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण होता है। और नेक्स्ट बात आती है कौन सी? वह ध्वनि जिसके खंड या टुकड़े नहीं होते, उसको भी हम क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्ण। तो ये चार इकाइयां होती है, ध्वनि, वर्ण, शब्द, पद और वाक्य होता है। अंतिम जो आएगी एक पद के बारे में और आएगा, कौन सा आएगा? पद के बारे में। देखो पद किसे कहते हैं भाई, पद किसे कहते हैं? तो शब्द को ही पद कहा जाता है। किसको? शब्द को ही, शब्द को ही पद कहा जाता है। कब कहा जाता है? जब शब्द वाक्यगत हो जाता है, वाक्यगत हो जाता है तो हम इस शब्द को ही क्या कहते हैं? पद कहते हैं। यानी जब शब्द के साथ में कोई कारक चिन्ह जुड़ जाता है, विभक्ति जुड़ जाती है, अर्थात परसर्ग जुड़ जाता है, तो वह क्या कहलाता है? शब्द ही पद बन जाता है। जैसे अभी आपने देखो, अकेला मैंने लिखा राम, क्या लिखा? राम, श्याम और मोहन, मोहन, पुस्तक, पुस्तक और पढ़ना, ये सारे मैंने अलग अलग लिखे हैं। अर्थात ये क्या है? हमारे शब्द है। राम शब्द है, संज्ञा शब्द है, मोहन संज्ञा शब्द है, सोहन संज्ञा शब्द है, पुस्तक संज्ञा शब्द है और पढ़ना क्रिया शब्द है। क्या है? क्रिया शब्द है। अब आपको इनको क्या करना है? वाक्य में प्रयुक्त करना है। कैसे? जैसे मैंने लिखा राम, श्याम और, और मोहन, मोहन पुस्तक पुस्तक पढ़ते हैं, पुस्तक पढ़ते हैं। अब पढ़ना बोले तो क्या कहलाएगी? क्रिया। क्या पढ़ते हैं? पुस्तक। पुस्तक बोले तो कर्म। और कौन पढ़ते हैं? राम, श्याम, मोहन, अर्थात ये क्या है? हमारे कर्ता पद है। और ये क्या है? कर्म पद है। और ये क्या है? क्रिया पद है। क्या है? क्रिया पद है। तो कर्ता पद, कर्म पद और कौन सा पद है हमारा? क्रिया पद है मित्रों। कौन सा है? क्रियापद। तो अब ये देखो अकेले लिखे हुए थे तब तक थे, थे शब्द, और वाक्य में प्रयुक्त कर दिया तो ये किसका रूप धारण कर लेते हैं? हमारे पदों का रूप धारण कर लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं हम मित्रों किसके बारे में? हमारे लिपि के बारे में बात करते हैं। तो लिपि का शाब्दिक अर्थ होता है लिखना। क्या होता है? लिखना, या हम कह सकते हैं उकेरना, या हम कह सकते हैं मांडना। क्या होता है? लिखना, मांडना या उकेरना। किसको? ध्वनि को चिन्हों के रूप में लिखना, ध्वनि को चिन्हों के रूप में लिखना, ध्वनि को चिन्हों के रूप में, के रूप में लिखना, लिखना क्या कहलाती है? लिपि कहलाती। ध्वनि को चिन्हों के रूप में लिखना ही क्या कहलाती है? लिपि कहलाती है। नेक्स्ट बात आती है हमारी लिपि कौन सी मित्रों? देवनागरी है। कौन सी लिपि है हमारी? देवनागरी लिपि है। ध्यान रखना, देवनागरी लिपि मनोवैज्ञानिक लिपि है, सर्वश्रेष्ठ लिपि है। सभी लिपियों में से कैसी लिपि है मित्रों? सर्वश्रेष्ठ लिपि है। क्यों है? क्योंकि प्रत्येक वर्ण के ऊपर एक रेखा खींची जाती है जिसको हम कहते हैं शिरोरेखा। जैसे कै के ऊपर रेखा आती है ना, सिर के ऊपर खींची जाने वाली रेखा कौन सी कहलाती है? शिरोरेखा कहलाती है। प्रत्येक वर्ण के ऊपर एक रेखा खींची जाती है जिसको शिरोरेखा कहते हैं। दूसरी बात होती है एक वर्ग का एक ही उच्चारण स्थान होता है, यानी एक वर्ग में बहुत सारे वर्ण होते हैं, अर्थात पांच वर्ण होते हैं। पांचों वर्णों की आकृति भिन्न भिन्न होते हुए भी एक वर्ग का एक ही उच्चारण स्थान होता है, ये इसकी विशेषता होती है। और ये किधर से किधर लिखी जाती है ध्यान रखना। पहली तो बात आ गई, इधर से इधर लिखते हो ना आप, दाएं से बाईं ओर, तो प्रत्येक वर्ण के ऊपर एक रेखा खींची जाती है जिसको हम किस नाम से जानते हैं? शिरोरेखा या आधार रेखा के नाम से जानते हैं। प्रत्येक वर्ण की आकृति भिन्न भिन्न होते हुए भी एक वर्ण, एक वर्ण नहीं है, एक वर्ग है ये, एक वर्ग का, एक वर्ग का एक ही उच्चारण स्थान होता है। जैसे क, ख, ग, घ, ङ, इन पांचों वर्णों की आकृति अलग अलग है कि नहीं है? पांचों वर्णों की आकृति अलग अलग है, परंतु इन सभी का उच्चारण स्थान एक ही है, वो क्या है? कंठ है। च, छ, ज, झ, य, सारे वर्णों की आकृति अलग अलग है, भिन्न भिन्न है, पांचों वर्णों की आकृति भिन्न भिन्न है, परंतु उनका उच्चारण स्थान एक ही। क वर्ग का कंठ होता है, च वर्ग का तालु होता है, ट वर्ग का मूर्धा होता है, त वर्ग का क्या होता है? दंत होता है, प वर्ग का ओष्ठ होता है। तो ये इसकी विशेषता है। नेक्स्ट बात करते हैं, देखो इसके अंतर्गत आपके वो बात क्या, इसमें कुछ प्रतीक चिन्ह होते हैं। क्या होते हैं मित्रों? प्रतीक चिन्ह होते हैं। जैसे इस ध्वनि के अंतर्गत ये ऊपर लगने वाला चांद क्या कहलाता है, जिसको हम अर्धचंद्र बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, अनुनासिका कहते हैं। ये शिरोरेखा हो गई, ये खड़ी पाई हो गई। इधर लगने वाला ये क्या कहला-, कहलाता है, ये कहलाता है पंचमा अक्षर। क्या कहलाता है? पंचमा अक्षर कहलाता है। इधर जो नीचे बिंदी लगती है ना आपके, जैसे आप क के नीचे मान लो ऐसे लगा देते हो, इसको हम कहते हैं नुक्ता। क्या बोलते हैं? नुक्ता बोलते हैं। और मान लो कहां पर या नीचे ऐसे बिंदी आ जाती, जैसे आप ऐसे बिंदी लगाते हो तो इसको बोलते हैं हम उक्षिप्त चिन्ह बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उक्षिप्त चिन्ह या ताड़न जात चिन्ह बोलते हैं। जो ड और ढ के नीचे आपने देखा होगा इस प्रकार लिखे हुए होते हैं। जो हम आगे बातें करेंगे तो इस प्रकार से ध्यान रखना, ये भी इसके क्या है, लिपि के कुछ क्या होते हैं, हमारे प्रतीक चिन्ह होते हैं। तो देवनागरी लिपि होती है, देवनागरी लिपि सभी लिपियों में क्या होती है, सर्वश्रेष्ठ और मनोवैज्ञानिक लिपि होती है। क्यों? क्योंकि जैसा लिखा जाता है वैसा ही उच्चारण होता है। ऐसा दूसरी भाषा में नहीं है। जैसे अंग्रेजी भाषा के अंतर्गत मित्रों क्या होता है, जैसे साइकोलॉजी शब्द लिखते हो आप तो पी एस वाई से शुरू होता है कि नहीं होता? पी से शुरू होता है। आप पीसियोलॉजी बोलते हो या साइकोलॉजी बोलते हो तो पी साइलेंट हो गया। जैसे मान लो आपने बोला नॉलेज शब्द या नाउ शब्द बोलते हैं, के एन ओ डब्ल्यू, ऐसे शब्द लिखते हो तो यहां से शब्द बोलते हो या यहां से करते हो, के साइलेंट करते हो ना, ये कौन सी भाषा है आपकी, कौन सी लिपि है। दूसरा जैसे आपने लिखा but, B U T but और पी यू टी पट, पट या पुट, यहां पर तो बट ए की ध्वनि दे रहा है, यहां पर ऊ की ध्वनि दे रहा है। तो ये आपकी आंग्ल भाषा के अंतर्गत है, हमारी देवनागरी लिपि के अंतर्गत ऐसा नहीं होता, जैसा लिखा जाता है वैसा ही क्या होता है, उच्चारण होता है। ठीक है मित्रों, तो हमने इस प्रकरण के अंतर्गत बात की थी आपके भाषा ज्ञान के बारे में। किसके बारे में बात की? भाषा ज्ञान के बारे में बात की। अगली प्रकरण के अंतर्गत, अगले प्रकरण के अंतर्गत जो हम बात करेंगे आपके इसके आगे का पोर्शन बात करेंगे। तो आज के अंक में बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद, राम राम शाह।